Hello, this is Sayyed Nasar Ali with a new lecture of CSS। तो आज हम देखेंगे कि CSS में हम टेक्स्ट या फॉन्ट के साथ किस तरह खेल सकते हैं और हम कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ यूज़ कर सकते हैं CSS में। तो आइए प्रैक्टिकली देखते हैं। सबसे पहले HTML का स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर। बॉडी में आते हैं और यहाँ पे एक पैराग्राफ ऐड करते हैं। सेव, रिफ्रेश, तो ये रहा हमारा पैराग्राफ। अब हम क्या करते हैं, हेड सेक्शन में आते हैं। यहाँ पे हम सेक्शन क्रिएट करते हैं स्टाइल। तो सबसे पहले हम फॉन्ट फैमिली की प्रॉपर्टी को देखते हैं। फॉन्ट फैमिली की प्रॉपर्टी हम क्यों यूज़ करते हैं? हम इसलिए यूज़ करते हैं कि आप कौन सा फॉन्ट यूज़ करना चाहते हो। सबसे पहली प्रॉपर्टी है हमारे पास फॉन्ट फैमिली की। ओके, सबसे पहले सेलेक्टर, उसके बाद कर्ली ब्रेसेस, फॉन्ट फैमिली। मैं चाहता हूँ एरियल, हेल्वेटिका, सैंस सेरिफ। आप मल्टीपल फॉन्ट फैमिली सेलेक्ट कर सकते हो। मल्टीपल फॉन्ट फैमिली सेलेक्ट करने का फ़ायदा क्या है? फ़र्ज़ करें आपका जो यूज़र है उसके कंप्यूटर पे एरियल फॉन्ट अवेलेबल नहीं है तो आपका वेब पेज पर हेल्वेटिका में शो होगा। अगर ये भी अवेलेबल नहीं है उसके कंप्यूटर पे तो सैंस सेरिफ पे शो होगा। तो इस तरह आप मल्टीपल फॉन्ट फैमिलीज यूज़ कर सकते हो। कॉमा का साइन यूज़ करके मल्टीपल फैमिली सेलेक्ट कर सकते हो। सेव करता हूं मैं इसे, रिफ्रेश, तो ये रहा एरियल। ओके, एक और बात जो आपने जहन में रखनी है, फर्ज करें आप जो फॉन्ट फैमिली सेलेक्ट कर रहे हो उसका नाम मल्टीपल वर्ड्स में है, जैसा कि टाइम्स न्यू रोमन। तो ये मल्टीपल वर्ड्स में है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम कोटेशन मार्क्स यूज करते हैं। जो फॉन्ट फैमिली जिसका नाम मल्टीपल वर्ड्स में हो उसके लिए आपने कोटेशन मार्क्स यूज करने हैं। ओके, सेव करता हूं मैं इसे, रिफ्रेश, तो ये रहा टाइम्स न्यू रोमन।
ओके, इसके बाद एक और प्रॉपर्टी है हमारे पास, फॉन्ट साइज की प्रॉपर्टी। आप फॉन्ट साइज अपनी मर्जी के मुताबिक दे सकते हो। Large, larger, medium, small, smaller, इनमें से भी आप सिलेक्शन कर सकते हो और यहाँ अपनी मर्जी का साइज भी दे सकते हो। 20 px देता हूँ मैं, सेव करता हूँ, रिफ्रेश, तो ये देखें इस तरह एक और प्रॉपर्टी फॉन्ट वेट की प्रॉपर्टी भी हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से भी आप सिलेक्शन कर सकते हो और अपनी मर्जी का भी फॉन्ट दे सकते हो। Let suppose मैं बोल्ड सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल S, अब आपका टेक्स्ट बोल्ड नजर आएगा। इस तरह एक और प्रॉपर्टी आप यूज कर सकते हो, फॉन्ट स्टाइल की प्रॉपर्टी। यहाँ से आप इटालिक, नॉर्मल, ओब्लिक, इनहेरिट, इनमें से कोई भी प्रॉपर्टी आप सेलेक्ट कर सकते हो, वैल्यू आप सेलेक्ट कर सकते हो। Let suppose मैं चाहता हूँ कि मेरा टेक्स्ट इटालिक हो, तो मैं इटालिक सेलेक्ट करता हूँ, सेव, रिफ्रेश। ओके, एक और प्रॉपर्टी है हमारे पास टेक्स्ट डेकोरेशन की प्रॉपर्टी। टेक्स्ट डेकोरेशन क्या करता है, यहाँ से आप dashed, dotted, double, line through etcetera इनमें से सिलेक्शन कर सकते हो। Let suppose मैं चाहता हूँ कि हमारा टेक्स्ट अंडरलाइन हो, कंट्रोल एस, रिफ्रेश। एक और प्रॉपर्टी जो आप यूज कर सकते हो टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म की। टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म, और यहाँ से आप capitalise, lower case, none, upper case कोई भी वैल्यू सेलेक्ट कर सकते हो। Let suppose मैं अपर केस सेलेक्ट करता हूँ, मैं चाहता हूँ कि हमारा जो टेक्स्ट है, ये जो पैराग्राफ है, ये अपर केस में हो, मतलब कैपिटल लेटर्स में हो। रिफ्रेश, तो ये देखिए आप। अब एक और प्रॉपर्टी लेटर स्पेसिंग, आप लेटर की स्पेसिंग भी अपनी मर्जी के मुताबिक रख सकते हो। Let suppose मैं चाहता हूँ लेटर स्पेसिंग 3px हो, कंट्रोल एस। लेटर स्पेसिंग मतलब ये जो लेटर्स है इनके बीच में स्पेस कितना हो, कंट्रोल एस, तो ये देखें। इसी तरह आप वर्ड स्पेसिंग की प्रॉपर्टी भी यूज कर सकते हो। वर्ड स्पेसिंग मतलब कि 50 ज़्यादा हो गया, मैं वर्ड स्पेसिंग यहाँ पे करता हूँ 15 px। Control S। Word spacing मतलब ये जो वर्ड्स है इनके बीच में ये स्पेस कितना हो, तो ये भी आप अपनी मर्जी के मुताबिक रख सकते हो। ये देखिए बढ़ गया है। ओके, अब लाइन का हाइट भी आप एडजस्ट कर सकते हो लाइन हाइट प्रॉपर्टी के ज़रिए, और ये मैं करता हूँ 50 px, control S। तो ये देखिए अभी आपको लाइन का हाइट नज़र आएगा इस तरह से। सिमिलरली आप टेक्स्ट की अलाइनमेंट भी कर सकते हो, मतलब आप टेक्स्ट की alignment left, right, centre etcetera रख सकते हो। उसके लिए हम प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं text align, center and justify, left, right, इनमें से आप सेलेक्ट कर सकते हो। Let suppose मैं सेंटर सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल एस, रिफ्रेश, तो आपका टेक्स्ट सेंटर में आ गया है। तो इस तरह आप मुख्तलिफ प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करके CSS में टेक्स्ट या फॉन्ट के साथ खेल सकते हो।